Hello friends, आज हम इस वीडियो में थ्री वेरिएबल्स का venn diagram कैसे बनता है और उससे क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाता है ये सीखेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने टू वेरिएबल का venn diagram सीखा था, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। अगर अभी तक आपने टू वेरिएबल का venn diagram नहीं देखा है तो पहले वो वाला वीडियो देखिए, जिससे आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं थ्री वेरिएबल का venn diagram. तो सबसे पहले थ्री सर्कल्स फॉर्म कर लेते हैं, वन, टू एंड थ्री। ये तीनों सर्कल्स आपस में आपस में इंटरलिंक्ड होने चाहिए। ये इंटरलिंक्ड होंगे जब भी वैल्यूज फाइंड की जाएगी। इसको एक यूनिवर्सल सेट में क्लोज कर लेते हैं। ये यूनिवर्सल सेट मतलब ये टोटल वैल्यू होती है तीन वेरिएबल्स की। ये इसको फॉर्म लिखते हैं यू, इसको यू से डिनोट करते हैं, you means universal, और इसकी वैल्यू हमेशा क्वेश्चन में गिवन होती है। सबसे पहले ये सर्कल ऐसे पीपल जो कि टी प्रीफर करते हैं तो इसको टी से डिनोट कर लेते हैं। ये सर्कल जो कि कॉफ़ी को प्रीफर करते हैं तो इसको सी से डिनोट कर लेते हैं। और ये वाला सर्कल जो कि मिल्क प्रीफर करते हैं पीपल, इसको एम से डिनोट कर लेते हैं। और ये जो रिमेनिंग पार्ट है टी, कॉफ़ी और मिल्क के अलावा, ये कौन सा होगा? ऐसे पीपल जो कि ना ही तो टी प्रीफर करते हैं, ना ही कॉफ़ी प्रीफर करते हैं और ना ही मिल्क। तो ये कौन सा पार्ट हो जाएगा? नन। ऐसे पीपल जो ना ही तो टी प्रीफर करते हैं, ना ही कॉफ़ी है, ना ही मिल्क। अब सबसे पहले देखेंगे कि टी का पार्ट कौन सा होगा। टी, ये पूरा टी का सर पार्ट होगा। इसमें this combination, ये कॉम्बिनेशन किसका होगा? टी का एंड कॉफ़ी का, टी एंड कॉफ़ी। इसके बाद में ये वाला कॉम्बिनेशन, ये जो सर्कल ये पार्ट है वो किसका कॉम्बिनेशन होगा? टी का एंड मिल्क का। इसके बाद में this combination is belongs to tea and milk, coffee and milk. और मेन बात, ये जो बचा हुआ पार्ट होगा ये किसका कॉम्बिनेशन होगा? टी का भी, कॉफ़ी का भी और मिल्क का भी, टी, कॉफ़ी एंड मिल्क। तो इसमें यही समझने की बात थी। ये अब क्वेश्चन के, के, कैसे पूछा जाता है कि ओनली टी, ओनली टी का पार्ट कौन सा आएगा? तो ये टी का तो सर्कल ये पूरा था, इसमें ये वाला कॉम्बिनेशन टी एंड कॉफ़ी का था, तो इसमें कॉफ़ी भी आ रही है तो ये पार्ट भी नहीं लेंगे। ये कॉम्बिनेशन ऐसा था जिसमें मिल्क भी आ रहा है और कॉफ़ी भी आ रही है, तो ये कॉम्बिनेशन भी नहीं लेंगे। और ये किसका मिक्सचर था? टी का एंड मिल्क का, तो ये पार्ट भी नहीं लेंगे। और इसके अलावा जो ये रिमेनिंग पार्ट है ये किसका पार्ट हो जाएगा? Only tea.
तो ये हमारे क्वेश्चन गिवन है, इसमें थ्री वेरिएबल्स है, टी, मिल्क एंड कॉफ़ी। इन सब की वैल्यूज़ गिवन है। आइए venn diagram के थ्रू इसे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वो देखते हैं। सबसे पहले थ्री सर्कल्स फॉर्म कर लेंगे, वन, टू एंड थ्री। इसके बाद में रेक्टेंगल में इसे फॉर्म कर लेंगे, ये यूनिवर्सल सेट होगा। इसकी वैल्यू हमें गिवन है एटी। ये सर्किल ऐसा है वो पीपल्स जो कि टी प्रीफर करते हैं तो इसको टी से डिनोट कर लेते हैं। ये सर्किल ऐसा है जिन्हें जो पीपल मिल्क प्रीफर करते हैं इसे एम से डिनोट कर देते हैं। और ये सर्किल ऐसा है जिस जो पीपल कॉफ़ी को प्रीफर करते हैं तो इसको सी से डिनोट कर देते हैं। और ये जो रिमेनिंग पार्ट है ये कौन सा होगा, ऐसे पीपल जो ना ही तो टी प्रीफर करते हैं, ना ही मिल्क प्रीफर करते हैं और ना ही कॉफ़ी। तो ये कौन सा होगा, नन। इसको एन से रिप्रेजेंट कर लेते हैं। हमें जो वैल्यूज़ गिवन है वो हम पुट कर लेते हैं और रिमेनिंग वैल्यूज़ फाइंड करते हैं। तो आइए सबसे पहले गिवन है टी, टी टोटल कितना है थर्टी, तो ये टोटल कितना है थर्टी। इसके बाद में मिल्क, मिल्क कितना गिवन है थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव ये पूरा सर्कल कौन कितना होगा थर्टी फाइव। उसके बाद में गिवन है कॉफ़ी, कॉफ़ी कितना है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव। ये कौन सा होगा कॉफ़ी, ये पार्ट, ये पूरा पार्ट कौन सा होगा कॉफ़ी का होगा। इसके बाद में tea, milk and coffee, tea, milk and coffee का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है नाइन। इन तीनों का कॉम्बिनेशन कौन सा होगा, ये वाला पार्ट, क्योंकि ये तीन पार्ट ऐसा है जिसमें टी का भी कुछ पार्ट है, मिल्क का भी कुछ पार्ट है और कॉफ़ी का भी, तो ये नाइन से प्रेजेंट कर लेते हैं। इसके बाद में टी एंड मिल्क का कॉम्बिनेशन कितना दिया हुआ है फिफ्टीन। टी और मिल्क कहाँ पे है, ये टी है और ये मिल्क है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन मतलब ये पूरा पार्ट जो है कितना है फिफ्टीन। और इसमें ये जो पार्ट है मतलब ये भी इसी का ही पार्ट है, इसमें ये वैल्यू गिवन है नाइन, तो हमें इस वाले पार्ट की वैल्यू पता चल जाएगी। जब फिफ्टीन में से नाइन माइनस करेंगे सिक्स, तो ये इतने पार्ट की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। उसके बाद में मिल्क एंड कॉफ़ी का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है सेवनटीन। मिल्क और कॉफ़ी का कॉम्बिनेशन कौन सा होगा, ये वाला। ये टोटल कितना है सेवनटीन, इसमें से हाफ पार्ट है नाइन, तो रिमेनिंग पार्ट कितना हो जाएगा एट। और टी एंड कॉफ़ी का कॉम्बिनेशन कितना गिवन है? Fourteen. Tea tea and coffee का कॉम्बिनेशन मतलब ये पूरा पार्ट कितना है? फोर्टीन। इसमें हाफ पार्ट नाइन है तो रिमेनिंग पार्ट कितना हो जाएगा? फाइव। ये माइनस करके वैल्यूज फाइंड कर लेंगे। अब हमें रिमेनिंग वैल्यूज फाइंड करनी होगी, मतलब ओनली टी पार्ट निकालना होगा। ये पूरे टी का टी दे रखा है थर्टी, इसमें सिक्स नाइन एंड फाइव ऐसा पार्ट है जो कि कॉम्बिनेशन है मिल्क का, कॉफ़ी का एंड तीनों का। तो इससे हमें केवल ये वाली वैल्यू फाइंड करनी होगी। तो थर्टी में से सिक्स नाइन फाइव माइनस करेंगे तो टेन आ जाएगा ये रिमेनिंग पार्ट। उसी तरह हम मिल्क का ओनली पार्ट निकाल लेंगे एंड कॉफ़ी का ओनली पार्ट निकाल लेंगे। ये टोटल गिवन है ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव में से five nine and eight minus करेंगे तो आ जाएगा थ्री। ये पूरा पार्ट कितना हो गया? थ्री। ये ये जो ओनली कॉफ़ी का पार्ट है ये कितना होगा? थ्री। और मिल्क का ओनली पार्ट कैसे निकालेंगे? मिल्क टोटल कितना गिवन है? Thirty five. Thirty five में से जब सिक्स नाइन एट माइनस कर देंगे तो रिमेनिंग पार्ट आ जाएगा ट्वेल्व। मतलब ओनली मिल्क कितना है? ऐसे पीपल जो ट्वेल्व ऐसे पीपल है जो कि ओनली मिल्क प्रीफर करते हैं। अब नन की वैल्यू निकालते हैं। हमने टी, मिल्क एंड कॉफ़ी की वैल्यू निकाल ली है। अब नन की वैल्यू निकालते हैं। नन ऐसे पीपल जो नहीं तो tea, coffee and milk prefer करते हैं। टोटल है एट्टी। एट्टी में से जब ये सारी वैल्यूज माइनस कर देंगे तो नन पार्ट आ जाएगा। तो एट्टी में से जब ये सारी वैल्यूज माइनस करते हैं तो आएगा ट्वेंटी सेवन। तो ट्वेंटी सेवन ऐसे पीपल है जो ना ही तो टी प्रीफर करते हैं, ना ही मिल्क प्रीफर करते हैं और ना ही कॉफ़ी। तो आइए अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस देखते हैं, एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं।